Hello everyone, welcome back to my channel FOSTERACADEMY and I hope you all are well and healthy. और देखिए आज की जो वीडियो है इसमें मैं आपसे क्या बात करने वाली हूँ, आपका जो UPTET का एग्ज़ाम है पेपर टू एसएसटी, इसमें एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है आपका उद्यान विज्ञान एवं फल संरक्षण। ठीक है, तो ये जो हमारा पार्ट है ये बहुत इंपॉर्टेंट है, कम से कम पाँच से सात क्वेश्चन यहाँ से हमेशा आते ही हैं। तो मैंने ये सारा जो आपका जो ये जितना भी कंटेंट है इस सब की वीडियोस बना दी है, तो आप प्लेलिस्ट में जा सकते हैं उद्यान विज्ञान एवं फल संरक्षण में और वहाँ पर जाकर वीडियोस देख सकते हैं और अपने ये नंबर पक्के कर सकते हैं। ठीक है, मैंने बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया है, सारा का सारा इसी पर बेस्ड है। ठीक है, तो वहाँ जाइए और वीडियो को बहुत अच्छे से देखिए। तो चलिए शुरू कर लेते हैं हम वीडियो। अगर आपको चैनल सही लगे तो सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो अच्छी लगे तो उसको लाइक भी कर लीजिए, शेयर भी कीजिए। ठीक है, बहुत मेहनत लगी है इसे बनाने में। तो चलिए आज शुरू करते हैं अपना टॉपिक। तो यहाँ पर हम अपना जो हमारा सेकंड पॉइंट है वो है मृदा गठन या फिर मृदा कणाकार। मृदा गठन का मतलब है मृदा का जो गठन है उसके साथ और कौन-कौन सी चीज़ें जुड़ी हुई होती हैं और इसमें इंपॉर्टेंट रोल होता है मृदा के आकार का, कणों के आकार का। ठीक है, कणों का जो आकार होता है जिनसे मिलकर मृदा बनते, बनती है तो उसका बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है। तो यहाँ पर जो, अ, इसके टॉपिक्स हैं वो देखेंगे हम। मृदा गठन के आधार पर मृदा का विभाजन देखेंगे और फिर, अ, गठन का, मृदा गठन का मृदा उर्वरता से संबंध, उसके बाद मृदा परिच्छेदिका, <clears throat> नेक्स्ट है ऊसर तथा ऊसर बनने के कारण, जिनमें की है लवणों का उन्मूलन, जो जटिल लवण है उनका साधारण लवणों में परिवर्तन, फिर नेक्स्ट है ऊसर सुधार। उसके बाद हम पढ़ेंगे अम्लीय और क्षारीय मृदा की तुलना करेंगे, अम्लीय मृदा बनने के कारण देखेंगे और अम्लीय मृदा का सुधार भी देखेंगे। तो ये चैप्टर काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो जैसे कि हम जानते हैं कि मृदा जो है वो चट्टानों और खनिजों के टूटने से अलग-अलग आकार के कणों से बनी है। ठीक है, इसलिए इसको कणाकार भी, अ, बोला गया है। अलग-अलग आकार के कणों को भिन्न-भिन्न नाम दिया गया है, जैसे कि बालू, सिल्ट और मृत्तिका, मृत्तिका मृदा। तो ये जो है, अ, ये जो तीन है बालू, सिल्ट और मृत्तिका, ये मृदा में इन तीनों प्रकार के कणों का विभिन्न मात्रा में आपसी जुड़ाव या फिर संबंध ही क्या कहलाता है, मृदा गठन कहलाता है। यानी ये जो हमने तीन चीज देखी है, बालू, सिल्ट और मृत्तिका, इन तीनों का प्रकार के जो कण हैं इनका अलग-अलग मात्रा में होना किसी मृदा में जुड़ाव, ठीक है, क्या कहता है मृदा, क्या कहलाता है मृदा गठन। <clears throat> जैसे कि कौन सा कण कितना ज़्यादा है मिट्टी में, किसी बालू का कण ज़्यादा है मृदा में, सिल्ट का या फिर मृत्तिका का, तो इसकी वजह से भी हमने मृदा को क्या, क्या किया है, डिवाइड किया है। ठीक है, या फिर आप कह सकते हो कि वर्गीकृत किया है। तो विभिन्न मृदा वर्ग में कणों के सापेक्षित अनु-, अनुपात को ही हम क्या बोलते हैं, मृदा गठन या फिर मृदा कणाकार। तो विभिन्न प्रकार के कण और उनके आकार का अवलोकन इस तालिका में आपको बताया गया है, इंपॉर्टेंट है।
और पिछली बार वाले में भी कुछ ऐसा ही हमने मेंशन किया था टॉपिक नंबर वन में अभी जो पढ़ा है हमने। इसमें आपको क्या बताया गया है, आकार और ये है मृदा का कण। तो मोटी बालू में कितना होता है, ठीक है, 2.0 से लेके 0.2 तक। फिर है बारीक बालू, इसमें होता है 0.2 से लेके 0.02 तक। थर्ड है आपका सिल्ट, सिल्ट में होता है 0.02 से लेकर के 0.002। और लास्ट है आपका मृत्तिका, इसमें होता है आपका 0.002 मिलीमीटर से कम। <clears throat> ठीक है, तो ये सारी यूनिट है व्यास में मिलीमीटर में, तो ये ध्यान रखना है आपको, क्वेश्चन स्ट्रेट पूछा जा सकता है। तो मृदा गठन के आधार पर मृदा का विभाजन अगर करें तो सबसे पहले इसको बलुई, बलुई दोमट, दोमट, सिल्टी और चिकनी मिट्टी कहा जा सकता है। और यहाँ पर आपको बताया गया है <clears throat> कि ये जो मिट्टी के नाम दिए गए हैं, गठन किया गया है, इसमें बालू कितना परसेंट है, सिल्ट और मृत्तिका का परसेंटेज क्या है। तो आप इसका स्क्रीनशॉट लेकर राइट डाउन कर सकते हैं। ठीक है, अब है मृदा गठन का मृदा उर्वरता से क्या संबंध है। तो मृदा जो गठन है वो उर्वर उर्वरा शक्ति को भी स्थिर रखता है, मतलब मिट्टी का जो गठन है वो उर्वरा शक्ति को भी एकदम स्टेबल रखता है, स्थिर रखता है और फसलों के पोषण में सहयोग करता है। <clears throat> नेक्स्ट पॉइंट है, जिस मृदा के कण आकार में बड़े होते हैं वह मृदा कृषि के लिए अनुपयुक्त होती है, मतलब कि उपयुक्त नहीं होती, सही नहीं होती है। तो मृदा के कण कैसे होने चाहिए, छोटे होने चाहिए। ठीक है, हल्की मृदा गठन की दृष्टि से अच्छी नहीं मानी जाती। कैसी? हल्की मृदा। <clears throat> यदि उसमें भारी मृदा मिला दी जाए तो वह कृषि योग्य हो जाती है। नेक्स्ट है, अच्छे गठन वाली मृदा में रंध्रों की संख्या अधिक होती है और इस प्रकार की मृदा में नमी एवं वायु संचार उचित मात्रा में बना रहता है। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं अब हम। समुचित गठन वाली जो मृदा होती है वो सूर्य के प्रकाश को सोखने की शक्ति रखती है और यह जो पेड़ पौधे हैं उनकी वृद्धि के लिए भी बहुत आवश्यक है। अच्छी गठन वाली मृदा में बैक्टीरिया और अन्य सूक्ष्म जीव सुचारू रूप से अपना कार्य करते हैं। <clears throat> नेक्स्ट है यहाँ पर मृदा परिच्छेदिका। ठीक है, तो इसको देखते हैं ये क्या होता है कि मृदा की जो ऊपरी परत है, मृदा की ऊपरी परत से विभिन्न संस्तरों से होती हुई पैतृक पदार्थ तक खड़ी यानी ऊर्ध्वाधार काट मृदा परिच्छेदिका कहलाती है। इससे मृदा के निर्माण काल, निर्माण की शक्ति, अपरदन का बोध होता है। तो पुरानी मृदाओं की परिच्छेदिका गहरी तथा नवीन निर्मित मृदाओं की परिच्छेदिका उथली होती है, ये आपको ध्यान रखना है। यहाँ से पुरानी जो मिट्टी होती है उसकी जो परिच्छेदिका होती है वो गहरी होती है और जो नई मिट्टी होती है, नई निर्मित मृदा होती है, उसकी परिच्छेदिका उथली होती है।
अब आपको बताना है कि ऊसर क्या है। तो सोडियम कार्बोनेट की उपस्थिति के कारण भूमि ऊसर हो जाती है। खेत में ऊसर भूमि छोटे या बड़े पैच के रूप में होती है और वहाँ सफ़ेद नमक या चूना सा फैला रहता है। कहीं कहीं एक विशेष प्रकार की घास भी आपको दिखाई देगी, जिसे क्या कहा जाता है? ऊसर घास कहा जाता है। ये जो घास है ये अन्य स्थानों पर नहीं पाई जाती और इस भूमि में पेड़ पौधे या फसलें नहीं उग सकते हैं। ठीक है, खेती नहीं हो पाती है ऊसर भूमि पर। आपको ध्यान रखना है, ऊसर भूमि पर खेती नहीं हो पाती है। अलग अलग स्थानों पर उसको अलग अलग नामों से पुकारा जाता है, जैसे कि कहीं पर ऊसर, कहीं पर रेह, कहीं पर रेह, रेहस, रेहाला या फिर कल्लर। स्ट्रेट क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि ऊसर भूमि को और क्या कहते हैं, तो इनमें से कोई भी ऑप्शन दिया जा सकता है। ऊसर की समस्या, इंडिया की अगर बात करें तो यहाँ पर ऊसर भूमि 70 लाख हेक्टेयर और उत्तर प्रदेश में 13 लाख हेक्टेयर है। जनसंख्या बढ़ने से दिन प्रतिदिन खेती योग्य भूमि जो है वो घटती ही जा रही है और बढ़ी हुई आबादी के लिए भोजन जुटाने के लिए ऊसर ज़मीन की जो खेती है उसको योग्य बनाना अब ज़रूरी हो गया है, क्योंकि इतनी सारी ज़मीन लाई कहाँ से जाएगी। तो हमारे प्रदेश की सारी ऊसर भूमि यदि सही हो जाए तो प्रतिवर्ष क्या कितना फ़ायदा हो सकता है, छः करोड़ नब्बे लाख टन खाद्यान्न पैदा होने लगेगा और सारी की सारी जो आवश्यकता है वो उसमें ही पर्याप्त हो जाएगी। अब बात करते हैं उत्तर प्रदेश के उनतालीस जिलों में ऊसर भूमि पाई जाती है, लेकिन इनमें सत्रह ही ऐसे ज़िले हैं जहाँ पर ऊसर क्षेत्र अधिक है। ठीक है, और ये ज़िले कौन-कौन से हैं ये बहुत इंपॉर्टेंट है। बुलंदशहर, अलीगढ़, हाथरस, एटा, मैनपुरी, इटावा, औरैया, कानपुर, ठीक है, कानपुर देहात, उन्नाव, हरदोई, रायबरेली, सुल्तानपुर, प्रतापगढ़, जौनपुर, इलाहाबाद, फतेहपुर और आजमगढ़। तो ये आपको ध्यान रखने हैं नेम। अब देखते हैं यहाँ पर ऊसर भूमि का प्रभाव क्या पड़ता है। बहुत सारी समस्याएं पैदा हो जाती है, जैसे कि जहाँ भी ऊसर क्षेत्र होता है वहाँ मकानों के जो प्लास्टर हैं वो जल्दी गिरने लगते हैं और धीरे धीरे ईंट जो है उसको गलाने भी लगते हैं। ऊसर वाले गाँव में कच्ची या पक्की सड़कें सभी टूटी उखड़ी हुई और उबड़ खाबड़ दिखाई देंगी आपको। वर्षा होने पर जो मिट्टी साबुन की तरह फिसलने लगती है और वहाँ पर चलना मुश्किल हो जाता है। ऊसर भूमि जो होती है वो बहुत कड़ी होती है, जो पानी को नहीं सोखती और बाढ़ आने की समस्या वहाँ पर बनी रहती है। ज़मीन पर कटाव होता है और नाले भी बन जाते हैं। ऊसर में उगने वाली घास हानिकारक होती है। ठीक है, ऊसर भूमि में केचुआ आदि नहीं देखा जाता। ऑब्वियसली बात है, केचुआ वहीं होगा जहाँ पर भूमि अच्छी होगी। ठीक है, <clears throat> और हमने तो बताया कि यहाँ पर घास हानिकारक होती है। ऊसरी लेपन के कारण इसमें लाभदायक जीवाणुओं की कमी हो जाती है, जिसके कारण पोषक तत्व जो है वो कम हो जाते हैं।
अच्छा, ये देखिए यहाँ पर इंपॉर्टेंट है, ऊसर भूमि में सोडियम, कैल्शियम और मैग्नीशियम कार्बोनेट, क्लोराइड, सल्फेट और बाइकार्बोनेट की उपस्थिति फसलों एवं पौधों पर हानिकारक प्रभाव डालती है। तो यहाँ से स्ट्रेट क्वेश्चन आ सकता है कि ऊसर भूमि में क्या-क्या चीज़ें होती हैं या क्या-क्या चीज़ें नहीं होती, या वो कौन-कौन से केमिकल्स हैं जो पौधों पर हानिकारक प्रभाव डालते हैं, हानिकारक प्रभाव डालते हैं। इस कारण बीजों का जो जमाव है और पौधों की वृद्धि है वो, वो उस तरीके से नहीं हो पाती जैसी होनी चाहिए। ऊसर भूमि पर्यावरण को प्रदूषित करती है और ये जो भूमि है ये बहकर अच्छे खेतों को भी क्या कर देती है, खराब। ठीक है, तो ये देखिए एक बार, ऐसी भूमि जिसमें लवणों जैसे कि sodium carbonate, sodium bicarbonate, sodium chloride आदि की अधिकता के कारण ऊपरी सतह सफ़ेद दिखाई देने लगती है और वहाँ पर फसलें नहीं हो पाती हैं या फिर वहाँ पर फसलें नहीं उगाई जा सकती हैं। तो ऐसी ज़मीन को हमने क्या कहा है, उसे हमने कहा है ऊसर भूमि। ठीक है, ऊसर भूमि बनने के भी कुछ कारण हैं, देख लेते हैं क्या-क्या कारण हैं। तो यहाँ पर <clears throat> जिस पदार्थ की अधिकता होगी, खनिज पदार्थ में जिस भी पदार्थ की अधिकता होगी मृदा में उसी प्रकार के गुण पाए जाएंगे। ऊसर भूमि बनने में खनिज पदार्थ, कम वर्षा, अधिक तापमान जैसे प्राकृतिक कारण सहायक होते हैं। कभी-कभी ज़्यादा जल भराव के कारण भी मिट्टी जो है उसकी जो निचली सतह होती है उसके लवण घुल घुल कर क्या हो जाते हैं, ऊपर आ जाते हैं, जिसके कारण भूमि जो है वो ऊसर हो जाती है। तो प्राकृतिक कारण में हम क्या देखेंगे, वर्षा की कमी के कारण। ठीक है, ऐसे क्षेत्रों में जहाँ वर्षा कम होती है वहाँ मृदा में उपस्थित घुलनशील लवण और क्षार पानी के साथ बहकर नष्ट नहीं होते और मिट्टी के ऊपरी सतह पर ही इकट्ठे हो जाते हैं, जिससे ज़मीन क्या हो जाती है, ऊसर हो जाती है। ज़्यादा तापमान की वजह से, जहाँ पर ज़्यादा तापमान होता है उन क्षेत्रों में जहाँ पर तापमान अधिक होता है तो वहाँ पर मृदा की ऊपरी सतह की नमी आ, क्या होती रहती है, बराबर नष्ट होती रहती है और कोशीय प्रभाव के कारण भूमि की निचली सतह के लवण और क्षार क्या होते हैं, मृदा घोल के साथ ऊपरी सतह पर इकट्ठा होने लगते हैं और ये लवण और क्षार भूमि को क्या बना देते हैं, फाइनली ऊसर बना देते हैं। फिर है मिट्टी का निर्माण क्षारीय और लवण युक्त चट्टानों से होना। तो यदि मिट्टी के निर्माण में क्षारीय और लवणीय खनिजों की अधिकता है तो वो भूमि भी कैसी हो जाती है, फिर ऊसर भूमि हो जाती है। नेक्स्ट पॉइंट है भूमिगत जल स्तर का ऊंचा होना। जब भूजल का स्तर मृदा के ऊपरी सतह से दो मीटर या इससे कम होता है, वहां लवण धीरे धीरे मृदा की ऊपरी सतह पर इकट्ठे होने लगते हैं, जिससे कि भूमि के ऊसर होने की समस्या बढ़ने लगती है। नेक्स्ट है भूमि के नीचे कड़ी परत का होना। जब ज़मीन के नीचे यानी मृदा के नीचे जब कड़ी अथवा मजबूत कंकरीली परत होती है तो जो नीचे जल है, जो धरातल का जल है वो नीचे नहीं जा पाता, जिससे भूमि की ऊपरी सतह पर क्या होता है, लवण और क्षारों का रिसाव नहीं होता और ये सतह पर एकत्र होकर क्या करते हैं, भूमि को ऊसर बना देते हैं। नेक्स्ट है आपका लगातार बाढ़ और सूखे की स्थिति जहाँ पर बनी रहती है वहाँ पर भी ऊसर भूमि होने की समस्या बढ़ जाती है।
अच्छा, बाढ़ से क्या होता है? बाढ़ आने से नीचे के जो नमक और क्षार ऊपरी सतह पर आ जाते हैं और सूखा होने पर मृदा के ऊपरी सतह पर ही वो रह जाते हैं, जिससे कि ज़मीन ऊसर हो जाती है। अप्राकृतिक कारण या फिर मानवीय कारण में हम क्या देख सकते हैं? जल निकास की कमी, विकास प्रक्रिया में <clears throat> जगह जगह पर बहुत सारी चीज़ें जैसे कि रेल पटरी, नहर, सड़क, इमारत, बांध, ये क्या करते हैं, अवरोध होने, इन अवरोधों के होने से वर्षा का जल बहकर नदी नालों में नहीं जा पाता और जो जल है उसके निकास की जो समस्या है वो होने लगती है, तो इसके अभाव में भूमि ऊसर हो जाती है। अगला है हमारे पास पॉइंट, अधिक सिंचाई। तो नहर वाले क्षेत्रों में एवं अन्य स्थानों पर भी ज़्यादा मात्रा में अनियमित सिंचाई करने से भूमि की जो निचली सतह है वहाँ से लवण और क्षार ऊपर की तरफ आ जाते हैं और गर्मियों में जल वाष्पन से उड़ जाता है, लेकिन लवण और क्षार ऊपरी सतह पर ही रह जाते हैं। ठीक है, जल उड़ जाता है लेकिन वो वहीं रह जाते हैं और उस ज़मीन को ऊसर बना देते हैं। अगला है यहाँ पर नहर वाले क्षेत्रों में जल रिसाव। तो नहर वाले क्षेत्रों में जल रिसाव में हमने क्या देखा कि ज़्यादातर प्रदेश में ज़्यादातर ऊसर भूमि नहर वाले क्षेत्रों में पाई जाती है। ठीक है, <clears throat> प्रदेश में ज़्यादातर ऊसर भूमि नहर वाले क्षेत्र में पाई जाती है। इसका कारण क्या है कि गलत ढंग से और अधिक मात्रा में सिंचाई करना, ठीक है, जिससे लगातार कॉन्टिन्यूस रिसाव के कारण भूमि का जो जल स्तर है वो ऊंचा हो जाता है और साथ ही जो लवण और क्षार है वो घुलकर ऊपर आ जाते हैं और वाष्पन द्वारा जल उड़ जाता है और नमक क्षार जो है वो सतह पर ही रह जाता है, जिससे ज़मीन ऊसर बन जाती है। ठीक है, तो आपने नमक और क्षार ये बार बार देखा होगा हर किसी उसमें, है ना। भूमि को परती छोड़ना, जब भूमि में खेती नहीं की जाती है तो उससे लवण और क्षार जो है उसका रिसाव नीचे नहीं, लवण और क्षार रिसाव द्वारा नीचे नहीं जा पाते और भूमि ऊसर हो जाती है, वो ऊपर ही रखा रहता है। ठीक है, फिफ्थ देखिए, वनों और वनस्पतियों के अंधाधुंध कटाई, ये तो भाई बहुत बड़ा रीज़न है। ठीक है, पेड़ पौधे जब कट जाते हैं तो भूमि की ऊपरी परत जो है वो खुल जाती है, जिससे भूमि पर लवण और क्षार जो है वो एकत्र होने लगता है। अगला रीज़न है क्षारीय उर्वरकों का अधिक प्रयोग। कुछ ऐसे उर्वरक होते हैं जैसे कि सोडियम नाइट्रेट, उसका अधिक अगर प्रयोग किया जाए ज़मीन में तो क्षारीय लवणों की अधिकता हो जाती है और ज़मीन ऐसी हो जाती है ऊसर। खारे पानी से सिंचाई अगर करेंगे तो लगातार सिंचाई करने से भूमि की सतह पर हानिकारक लवण एकत्र हो जाएंगे और भूमि ऊसर हो जाएगी। ऊसर भूमि के प्रकार की बात करें तो ऊसर भूमि में ऊपर की परत सफ़ेद, काली और भूरे रंग की हो जाती है और रंगों के अनुसार ही उसके गुण भी अलग-अलग होने लगते हैं।
लवणों का उन्मूलन। देखिए, लवणों का निर्माण जो है वो मृदा के अंदर जैसे ही लवणों का निर्माण आरंभ हो या लवणों का सांद्रण बढ़ना शुरू हो तो उसी समय में उन्हें भौतिक, रासायनिक और जैविक विधियों से पूरी तरह समाप्त करने की प्रक्रिया उन्मूलन कहलाती है। यानी जिस वक्त ये इन लवणों का निर्माण हो रहा है उसी वक्त उनको क्या कर दिया जाए, समाप्त कर दिया जाए, तो उस प्रक्रिया को क्या कहेंगे, उन्मूलन। ठीक है, यानी लवणों को खत्म कर देना। फिर है जटिल लवणों का साधारण लवणों में परिवर्तन। इसके अंदर क्या है, ऊसर भूमि जो है उसमें सोडियम के कार्बो उसमें सोडियम के कार्बोनाइट कार्बोनेट, बाइकार्बोनेट एवं सल्फेट लवणों की उपस्थिति के कारण बनती है। ये इंपॉर्टेंट है यहाँ से यहाँ तक बहुत। तो ऊसर भूमि में सुधार हेतु क्या किया जा सकता है कि जो जटिल लवण है उनको घुलनशील घुलनशील साधारण लवणों में परिवर्तित कर दिया जाए। इससे क्या होगा कि ऊसर भूमि में जिप्सम और पाइराइट या फिर सल्फर का प्रयोग सुधारक के रूप में किया जा सकता है। इंपॉर्टेंट है पर, ठीक है। ऊसर मृत्तिका जिसके साथ सोडियम आयन अधिघोषित रहते हैं, अमोनियम सल्फेट के प्रयोग से घुलनशील सरल लवण सोनियम सोडियम सल्फेट में बदल जाते हैं एवं निक्षालित होकर जड़ क्षेत्र से दूर चले जाते हैं, जिससे मृदा का जो पीएच लेवल है वो उदासीन हो जाता है। तो इस तरीके से लवणों में परिवर्तन किया जा सकता है। ठीक है। फिर है ऊसर भूमि में सुधार की अगर बात करें तो उत्तर प्रदेश का बहुत बड़ा भूभाग है जो ऊसर से प्रभावित है। नहरी सिंचाई हो या फिर जल निकास की समस्या हो, भूमि को परती छोड़ने की हो, इन सबसे क्या हो रहा है, लगातार ऊसर क्षेत्र बढ़ता जा रहा है। ऐसी स्थिति में सुधार की अगर बात करें तो क्या कर सकते हैं। <clears throat> देखिए, इन कार्यों में प्रक्षेत्र विकास कार्य कहते हैं। पहला है मेड़बंदी। ऊसर भूमि को सुधारने से पहले भूमि के छोटे छोटे खेत बनाकर उन्हें ऊंची और मजबूत मेड़ बना दी जाए। सबसे पहले तो बांध दी जाए जिससे वर्षा का पानी, सिंचाई का जल जो है वो बहने न पाए। फिर है दूसरा समतलीकरण। ऊसर भूमि अगर ऊंची नीची है तो उसको समतल कर दो पहले, तो सबसे पहले यही काम करना है। पानी की उचित व्यवस्था करनी है क्योंकि पानी के अभाव में वो ऊसर हो जाता है और पानी महत्वपूर्ण रोल यहाँ पर प्ले करता है। सुनिश्चित सिंचाई सुविधा होनी चाहिए, बोरिंग और बोरिंग पंप सेट होना चाहिए। चार हेक्टेयर पर एक बोरिंग बोरिंग पंप सेट होना चाहिए, ठीक है। और बोरिंग के साथ साथ प्रत्येक खेत तक पानी ले जाने के लिए सिंचाई नालियों का निर्माण भी होना चाहिए। फिर है जल निकास की व्यवस्था अच्छी होनी चाहिए और पानी को निकालने के लिए खेत नाली नालियों को मिलाकर संपर्क नाली और खेत नाली से गहरी चौड़ी नाली बनाई जा सकती है, ठीक है। नेक्स्ट है जुताई करना। तो इसमें क्या है, ऊसर जो भूमि है उसको आठ से बारह बारह सेंटीमीटर गहरी जुताई करके खेत तैयार कर, किया जा सकता है और इन सभी कार्यों को पूरा करने के बाद ऊसर सुधार कार्य किया जा सकता है। ठीक है, जैसे कि भौतिक, रासायनिक और जैविक विधियां अपनाकर। तो पहला है आपके पास भौतिक विधि, इसमें क्या है, भूमि की जो ऊपरी परत है उसको खुरच कर बाहर करना, जिससे कि जो लवण युक्त ऊपरी परत है वो क्या हो जाएगी, चार सेंटीमीटर खुरच कर नाले, नदी या तालाब में उसको फेंक देते हैं और जब सतह से लवण निकल जाएगा तो थोड़ी सी ज़मीन की हालत सुधर जाएगी। भूमि में पानी भरकर बहाना, तो इससे क्या है, घुलनशील क्लोराइड और सल्फेट पाए जाते हैं ऊसर भूमि में, ठीक है। और कई बार पानी भरकर उसे खेत की नाली में बहा दिया जाए तो उसमें घुलनशील लवण बहाकर बहकर बाहर चले जाते हैं और जो ज़मीन है वो उपयुक्त हो जाती है। ये इंपॉर्टेंट है। जल निकास का समुचित प्रबंध, यानी अच्छे तरीके से जल निकास के लिए नाला होना चाहिए तो भूमि है वो उपयुक्त हो जाती है खेती के लिए, कृषि के लिए। फिर है निक्षालन व रिसाव क्रिया या फिर लीचिंग। अब इस विधि को देख लीजिए, खेतों को अच्छी तरह से गहरी जुताई करके पानी भरते हैं और फिर उसको एक सप्ताह तक खेत में भरा रहने देते हैं। इससे क्या होगा कि भूमि में जो भी घुलनशील नमक है वो क्या होगा, घुलकर भूमि के नीचे चला जाएगा और भूमि जो है उसकी हालत सुधार हो जाएगी। फिर है भूमि के नीचे की कड़ी परत को तोड़ना। ऊपरी परत, ऊपरी सतह से नीचे 60 से 100 सेंटीमीटर के मध्य कंकड़ की परत पाई जाती है। इस प्रकार की ऊसर भूमि में पास पास गड्ढे बना दिए जाएं और कड़ी परत यंत्र की सहायता से तोड़ दी जाए तो भी क्या होगा, क्षार और जो नमक है उसका रिसाव नीचे हो जाएगा। फिर है आपका ऊसर वाले खेत में बालू या अच्छी मिट्टी का प्रयोग करना, अगर ऐसा किया जाए तो भी हालत सुधर सकती है। दूसरा पॉइंट है यहाँ पर रासायनिक विधियाँ। रासायनिक विधियों में क्या कर सकते हैं, ऐसी भूमि जिसमें कैल्शियम कार्बोनेट व बाइकार्बोनेट की अधिकता होती है और जो पानी में घुलनशील नहीं होते तो पानी के साथ बहकर या लीचिंग रिसाव से नीचे नहीं जा पाते, तो उस ज़मीन को सुधारने के लिए रासायनिक विधियां अपनाई जा सकती हैं। ठीक है, पहले क्या करना होगा, मिट्टी की जांच कराकर उसे मौजूद जो है उसमें जो उपलब्ध कार्बोनेट है उसकी मात्रा के अनुसार रसायन जैसे कि जिप्सम, पायराइट, गंधक, इनका प्रयोग किया जा सकता है। अब यहाँ पर जिप्सम का प्रयोग किया कैसे किया जा सकता है। जिप्सम क्या है, एक खनिज मिश्रण है, ठीक है, और राजस्थान में खुदाई करके निकाला जाता है। इसकी जो आवश्यक मात्रा जितनी चाहिए उतनी खेत में मिलाने से पूर्व प्रक्षेत्र विकास का कार्य जैसे मेड़बंदी, समतलीकरण, जल निकास और बोरिंग जुताई पूर्ण कर लेते हैं, ये सब काम कर लेते हैं पहले। उत्तर प्रदेश में लगभग एक हेक्टेयर भूमि के सुधार के लिए 10 से 12 टन जिप्सम की आवश्यकता होती है। तो आ, इसके बारे में यही है कि मई के अंत और जून के प्रारंभ में काम शुरू किया जा सकता है और खेत में पाँच दस दिन के अंदर पानी भरा जाता है, जिससे कि लवण और क्षार जिप्सम के साथ क्रिया करके घुलनशील अवस्था बना लेते हैं। ठीक है, चलिए अब नेक्स्ट आते हैं। इस प्रकार अघुलनशील सोडियम घुलनशील सोडियम सल्फेट में बदल जाता है और खेत की जो हालत है वो सुधरने लगती है। फिर आप किस चीज़ का प्रयोग कर सकते हैं? गंधक। ठीक है, गंधक के अम्ल का प्रयोग। तो गंधक के अम्ल का प्रयोग सीधे किया जा सकता है, काफ़ी महंगा है और प्रयोग में भी इसमें कठिनाई होती है, इसलिए इसका प्रयोग नहीं करते हैं। <clears throat> थर्ड देखते हैं जैविक विधियां। तो ऊसर सुधार के लिए कुछ जैविक विधियां भी अपनाई जा सकती हैं, जैसे कि शीरे का प्रयोग इंपॉर्टेंट है। शीरे का प्रयोग, चीनी मिल से निकलने वाले शीरे को क्षारीय भूमि में प्रयोग करके इसे ठीक किया जा सकता है और इसमें उपस्थित जो गंधक है और अन्य रसायन वो सुधार कर देते हैं ज़मीन में। ठीक है, चीनी मिल से निकलने वाली प्रेस मड, प्रेस मड का प्रयोग 15 से 20 टन प्रति हेक्टेयर किया जाए तो फिर गंधक और कार्बनिक पदार्थ ऊसर सुधार में काफ़ी ज़्यादा मददगार साबित होते हैं। कार्बनिक खाद का प्रयोग भी किया जा सकता है। गोबर, कंपोस्ट, वर्मी कंपोस्ट को अधिक मात्रा में प्रयोग किया जाए तो कार्बनिक अम्ल और मृदा संरचना होने से सुधार किया जा सकता है। ठीक है, हरी खाद के रूप में ढैंचा की खेती। अच्छा, यदि ऊसर भूमि में हरी खाद के रूप में ढैंचा की खेती गर्मियों में की जाए तो ऊसर भूमि में बड़ी मदद मिल सकती है। मिट्टी में जीवांश की मात्रा बढ़ जाती है और जड़ें मिट्टी की कड़ी परत तोड़ने और नाइट्रोजन के स्थिरीकरण का कार्य करती है। इससे ऊसर सुधार में भी काफ़ी मदद मिलती है। ऊसर सहनशील फसलों एवं प्रजातियों की खेती। ठीक है, अगर अब देखा जाए यदि लगातार कई वर्षों तक ऊसर सहनशील फसलों की खेती की जाए तो धीरे धीरे ठीक हो सकता है। ठीक है, उपयुक्त फसल चक्र देख लीजिए, दो वर्षों तक धान, गेहूं और जायद, ठीक है, की फसलों को बोना। यहाँ पर धान खरीफ में, गेहूं रबी, ढैंचा जायद की फसलों को बोना उपयुक्त रहेगा। अम्लीय मिट्टी, अब अम्लीय मिट्टी देखते हैं इसमें क्या है। अम्लता के कारण उत्पादन कम या बिल्कुल नहीं होता है। अम्लीय मिट्टी के घोल में क्या होता है, हाइड्रोक्ली, इसमें OH की मात्रा देखते हैं कितनी है। इसमें हाइड्राक्लिसिन क्लिसिल आयनों की तुलना में हाइड्रोजन आयनों की सांद्रता अधिक होती है और जो मृदा का पीएच है वो सदैव सदैव कितना रहता है, 7.0 से कम होता है। हमारे देश में अम्लीय मृदा असम में, केरल, त्रिपुरा, मणिपुर, ये इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर कहाँ कहाँ पर है अम्लीय मृदा, तो ये है असम में, केरल, त्रिपुरा, मणिपुर, पश्चिम बंगाल, बिहार का तराई क्षेत्र, उत्तर प्रदेश में हिमालय के तराई क्षेत्र के कुछ स्थानों पर ये पाई जाती है। फिर उदासीन मृदा में हाइड्रोजन एवं हाइड्रोक्लोसिक हाइड्रोक्सिल आयनों की सांद्रता में पूर्ण समानता होती है और ये स्थिति शुद्ध जल में पाई जाती है। मृदा घोल में सामान्यतः घुलनशील खनिज पदार्थ, घुलनशील अंश पाए जाते हैं। फिर है अम्लीय और क्षारीय मृदा की अगर तुलना करें तो क्या-क्या होता है। देखिए, अम्लीय जो मिट्टी होती है इसकी उत्पत्ति ज़्यादातर अधिक वर्षा के स्थानों में होती है, जबकि क्षारीय जो होती है वो कम वर्षा वाले स्थानों पे होती है। दूसरा पॉइंट देखें तो अधसड़े जीवाश्म की अधिकता होती है और इसमें कम वर्षा के स्थान पर क्षारीय लवण घुलनशील होकर पानी के साथ नष्ट नहीं होते और ऊपरी सतह पर एकत्र हो जाते हैं। इसमें क्या होता है कि कार्बन डाइऑक्साइड पानी के साथ मिलकर कार्बनिक अम्ल बनाती हैं। थर्ड पॉइंट है, मिट्टी में हाइड्रोजन आयनों की सांद्रता बढ़ जाती है तो मिट्टी अम्लीय हो जाती है। जब मिट्टी आयनों की सांद्रता बढ़ जाती है तो मिट्टी क्षारीय या ऊसर बन जाती है। फिर है चूने का प्रयोग द्वारा अम्लीय मिट्टी के कणों से हाइड्रोजन आयन बाहर आते हैं और इसमें चूने के प्रयोग से क्षारीय मिट्टी में सोडियम आयन बाहर आते हैं। ठीक है, इसमें हाइड्रोजन है और इसमें सोडियम है। अम्लीय मिट्टी का पीएच सात से कम होता है और क्षारीय मिट्टी का पीएच सात से अधिक होता है। ठीक है, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ध्यान रखना है आपको। अम्लीय मिट्टी बनने के कारण क्या होता है, क्षारीय तत्वों का निक्षालन, यानी मिट्टी अधिक वर्षा के स्थानों मिट्टी कणों में क्षारक तत्व जो है वो अलग होकर घुल जाते हैं और निक्षालन क्रिया द्वारा भूमि की गहरी तहों में यानी भूमि में चले जाते हैं। इस प्रकार कैल्शियम, मैग्नीशियम, पोटेशियम और सोडियम क्षारक तत्व बह जाते हैं और उनके स्थान पर मिट्टी के कणों के साथ सिर्फ हाइड्रोजन आयन अधिशोषित हो जाते हैं, जिससे मिट्टी कैसी हो जाती है, अम्लीय हो जाती है। ठीक है, फिर है फसलों द्वारा क्षारकों का उपयोग। क्षारक तत्वों का अधिक उपभोग करते हैं पौधे, संभवतः अम्लों की तुलना में क्षारक तत्वों का ज़्यादा उपभोग करते हैं। अतः खेतों में जो कॉन्टिन्यूस फसलें हैं, निरंतर फसलें लेने के कारण मिट्टी में इन तत्वों की कमी हो जाती है और मिट्टी कैसी हो जाती है, अम्लीय हो जाती है। फिर है मिट्टी का अम्लीय चट्टानों से बना होना। अगर जो मिट्टी है वह इस चट्टानों से बनी है जिसमें क्षारक खनिजों और क्षारक तत्वों की अपेक्षा क्वार्ट्ज और सिलिका की मात्रा क्या है, अधिक है, तो अम्लीय चट्टानें वो कहलाती है और ऐसी मिट्टी स्वभाव में अम्लीय ही होती है। रासायनिक उर्वरकों का प्रभाव, ऋणात्मक आयनों की अपेक्षा पौधे धनात्मक आयनों का अधिक उपयोग करते हैं और सामान्यतः अम्लीय उर्वरक कहते हैं। इनके ज़्यादा प्रयोग से मिट्टी क्या हो जाती है, अम्लीय हो जाती है। और इसमें इस तरीके का उर्वरक कौन सा है, ये है अमोनियम सल्फेट। ठीक है, नेक्स्ट देख लेते हैं।
कृषि क्रियाएं, ठीक है। बिना जुती बंजर भूमि प्राय घास पात के आवरण से ढकी होती है, जिसमें निक्षालन और रिसने की क्रियाएं कम होती है। लेकिन जब भूमि पर कृषि कार्य किए जाते हैं तो मिट्टी में क्षारकों से बाहर नीचे जाने की क्रिया को बल मिलता है, जिससे क्या होता है, मिट्टी के क्षार जो है नष्ट हो जाते हैं और उनके स्थान पर मिट्टी के कणों में क्या हो जाता है, हाइड्रोजन आयनों की सांद्रता बढ़ जाती है। फिर है अम्लीय मिट्टी में सुधार कैसे करें, चूने का प्रयोग ज़्यादा से ज़्यादा कर, करने के बाद, ठीक है। और देख लेते हैं कुछ और इम्पोर्टेंट। चूने में कैल्शियम कार्बोनेट, बुझा हुआ चूना तथा जलयोजित चूना का प्रयोग होता है, ठीक है। फिर है चूने की मात्रा अम्लता पर निर्भर करती है। यदि मृदा का पीएच सात से काफ़ी कम है तो चूने की आवश्यकता होगी और चूने की किस्म भी इस पर निर्भर करेगी। सामान्यतः एक से चार टन चूने की मात्रा एक हेक्टेयर के लिए पर्याप्त होती है। फिर जल निकास की अगर उचित व्यवस्था हो जाए तो भी, भी इस प्रॉब्लम से का सोल्यूशन मिल सकता है। अम्लता मिट्टी की नष्ट हो जाती है। फिर है अम्लीय रोधक फसलों का उगाना, यानी कुछ ऐसी फसल उगाना जो अम्लीय रोधक होती है, जैसे कि प्याज, पालक, कद्दू, जौ, सेम, गाजर, आलू, टमाटर, बाजरा, ज्वार, लौकी और तरबूज, ठीक है। क्षारक उर्वरकों का प्रयोग, फोर्थ पॉइंट, कैल्शियम नाइट्रेट जैसे उर्वरकों का आवश्यकता अनुसार प्रयोग किया जाना चाहिए। पोटाश युक्त उर्वरक, अम्लीय मृदा में पोटाश युक्त उर्वरकों और खादों का प्रयोग भी इस चीज़ में सुधार करता है। तो हमने अभी मिट्टी का जो गठन है वो देखा है, ठीक है। काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, इनमें से कुछ भी आपको मिस नहीं करना।